Hello friends, Maya trading academy में आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, आज के वीडियो में हम लोग बात करेंगे mahindra finance share के बारे में। mahindra finance share जो है फ्रेंड्स, बहुत दिनों से एक प्राइस के आसपास घूम रहा है, जो कि है 155 टू 165 और 70 का लेवल के बीच में। अब फ्रेंड्स, समस्या ये है कि ये जितना चढ़ता है उससे ज़्यादा गिर जाता है और ये आगे बढ़ता नहीं है। अब ऐसे में हम क्या एनालिसिस इसमें करते हैं, आप लोग आगे के वीडियो में देखें। फ्रेंड्स, आज के वीडियो में हम लोग बात करेंगे mahindra finance के शेयर के सपोर्ट रेजिस्टेंस के बारे में और इससे रिलेटेड एक इम्पॉर्टेंट न्यूज़ है उसको कवर करेंगे। साथ ही mahindra finance share के बारे में हम लोग समझेंगे कि क्या ये बाइंग के लायक है, अभी अभी इसमें बाइंग किया जा सकता है क्या, और इसकी ब्रेकआउट को समझने की कोशिश करेंगे कि क्या ये ब्रेकआउट की संभावनाएँ किस सिनारियो में क्रिएट कर सकता है और mahindra finance share के क्या टारगेट हो सकते हैं for short term and long term. तो वीडियो को शुरू करते हैं और देखते हैं mahindra finance के सारे पॉइंट को वन बाई वन। तो फ्रेंड्स, वीडियो को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। चलते हैं mahindra finance के चार्ट पे। ओके फ्रेंड्स, तो ये mahindra finance का वीकली टाइम फ्रेम पे चार्ट है। फ्रेंड्स, इस चार्ट में आप, मैंने एक ट्रेंड लाइन ड्रॉ किया है, आप ट्रेंड लाइन को ध्यान से देखिए और समझने की कोशिश कीजिए। जब तक फ्रेंड्स इस ट्रेंड लाइन पे स्टॉक टिका रहा, मार्केट इसका अपसाइड रहा, but whenever it breaks this trend line at the point 155, 155 के आसपास ये इस ट्रेंड लाइन को ब्रेक करता है और उसके बाद स्टॉक लगातार डाउन रहा है। तो हम इस ट्रेंड लाइन की वैलिडिटी को समझ सकते हैं। कोई भी ट्रेंड लाइन तब वैलिड होता है जब कोई भी स्टॉक उस पर ज़्यादा टाइम सपोर्ट ले चुका होता है। फ्रेंड्स, अगर हम बात करें इसके सपोर्ट की, तो फर्स्ट टाइम जब ये स्टॉक 80 रुपीज़ के आसपास ट्रेड कर रहा था तो यहाँ से एक अप साइड का मूव दिया था और नियरली अगर मैं इसको ड्रॉ करके आपको बताऊं तो नियरली जो है स्टॉक ने वन सेकेंड 148 के आसपास का हाई लगाया और उसके बाद एक डाउन साइड का मूवमेंट दिया। अब आप देखेंगे कि यहाँ से जब ये डाउन आया तो फिर ये 120 के आसपास सपोर्ट लेता है और एक अप साइड का मूव दिया। फिर 175 टू 180 का जो लेवल रहा फ्रेंड्स, 180 के आसपास इसमें फिर से रिवर्सल आया।
और इस इसके रिट्रेसमेंट के बाद से ये एक अप साइड का मूवमेंट दिया। और जब ये प्राइस 200 डे के मूविंग एवरेज को टच करता है, ये अगेन डाउन साइड का मूवमेंट बनाता है। और चूँकि ये सपोर्ट था, एक ट्रेंड लाइन का सपोर्ट था, तो यहाँ से एक थोड़ा सा अप साइड का मूवमेंट आया और अगेन ये ब्रेक कर दिया और अभी तक स्टॉक डाउन में है। अब हमें क्या इसमें समझना है फ्रेंड्स, आप देखेंगे कि स्टॉक में अभी सेलिंग है। ओके, अब आप देखिए कि जब ये स्टॉक अपसाइड जा रहा है तो इस ट्रेंड लाइन का एक रेजिस्टेंस ले सकता है, जो कि अभी हाल फिलहाल में लिया था। स्टॉक ने 170 के आसपास हाई लगाया और एक डाउन साइड का मूव दिया है। हमारे पास दो सिनारियो हैं। ये जो है फ्रेंड्स 150 का लेवल, इसके लिए एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है जो स्टॉक कभी भी कोशिश नहीं करेगा ब्रेक करने का। क्यों? क्योंकि अगर इसको ब्रेक करता है फ्रेंड्स तो फिर हमें एक डाउन साइड का मूवमेंट देखने को मिलेगा और 130 का लेवल आ सकता है। लेकिन 150 का लेवल ब्रेक होना फ्रेंड्स इजी नहीं है, बट प्रॉब्लम ये है कि ये काफ़ी टाइम से 155 और 150 के लेवल के आसपास मूव कर रहा है। ऐसे में थोड़ा डाउट क्रिएट होता है। इसके लिए हम लोग इसको क्लियर करते हैं और मूव करते हैं डेली के टाइम फ्रेम पे। आप देखेंगे फ्रेंड्स डेली के टाइम फ्रेम पे ये स्टॉक में एक सेलिंग देखने को मिला है आज के मार्केट में, और ये दो से ढाई परसेंट के आसपास ये अपने हाई से मूव किया है डाउन साइड में। अब हमारे पास अगर हम कल के मार्केट की बात करें तो हम इसको थोड़ा सा आप देखेंगे यहाँ पे, पहले आप इसको समझ लो। अगर हम एक सपोर्ट ड्रॉ करने की कोशिश करें जहाँ से मार्केट में एक अच्छी बाइंग आई हुई थी, तो वो लेवल आपको मिलेगा 155 टू 154 का। नेक्स्ट डे मार्केट में फ्रेंड्स ये 154 का 154 का सपोर्ट ले सकता है, और अगर वो उसको डाउन साइड ब्रेक करता है तो जो हमारा नेक्स्ट सपोर्ट लेवल बनेगा वो 152 का बनेगा। तो 154 से आइदर इसमें मूवमेंट अपसाइड आ सकता है, नहीं तो 152 का सपोर्ट ले सकता है। अगर हम अपने स्टॉप लॉस की बात करें, अगर आप इसमें बाइंग के बारे में सोच रहे हैं तो फ्रेंड्स मेरा रिकमेंडेशन ये है कि अभी इसमें कोई चार्ट पैटर्न अच्छा बना नहीं है, तो आप थोड़ा सा वेट कर सकते हैं, और जब मूवमेंट अपसाइड का आना शुरू होगा, कोई चार्ट पैटर्न इसमें क्रिएट होता है, तो surely I will update on the YouTube video. तो आप स्टे ट्यून्ड।
और अगर इसके स्टॉप लॉस की बात करें तो आप अभी 148 का स्टॉप लॉस लेकर चल सकते हैं। मार्केट का मोर प्रोबेबिलिटी, मोस्ट प्रोबेबिलिटी ये है कि 148 के लेवल को टच नहीं करेगा और आप सेफ जोन में रहेंगे। अभी इसमें बाइंग का सिनारियो नहीं है, थोड़ा सा रिट्रेसमेंट अपसाइड का मूवमेंट दे सकता है नेक्स्ट मार्केट डेज में, इसको समझते हैं। लेकिन 172 के लेवल पे फ्रेंड्स आप देखेंगे यहाँ पे स्टॉक में एक अच्छी सेलिंग आई हुई है। अगर आप इस स्टॉक में ट्रैप हैं तो कोई चिंता का बात नहीं है, इसमें ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं है। रीज़न ये है कि अगर ये सपोर्ट लेता है, यहाँ से अपसाइड मूवमेंट देता है, तो आप देखेंगे फ्रेंड्स कि ये फर्स्ट टाइम यहाँ से रिजेक्शन आया था, सेकंड टाइम फिर डाउन साइड आया हुआ है। अब यहाँ से सपोर्ट लेकर के कंसोलिडेशन के बाद फिर ये अपसाइड मूव करता है, तो ये रेजिस्टेंस इसके लिए उतना इम्पोर्टेंट नहीं होगा और एक अपसाइड का मूवमेंट दे सकता है। तो आप इसमें स्टॉप लॉस के साथ बने रहिए और इसके लिए हम लोग थोड़ा सा वन आवर के टाइम फ्रेम पे भी इसका एनालिसिस कर लेते हैं कि आज के मार्केट में ये कैसे मूव किया है। तो आप देखेंगे फ्रेंड्स ये 158 के आसपास ट्रेड कर रहा था, सॉरी ये आप देखेंगे कि 157 पे ओपन हो करके ये लगातार सेलिंग में गया है। ओके फ्रेंड्स, सॉरी फ्रेंड्स, ये 157 के आसपास ओपन हुआ और उसके बाद लगातार सेलिंग में गया। लेकिन आप एक चीज़ थोड़ा सा ऑब्जर्व करें फ्रेंड्स, जब ये स्टॉक डाउन साइड आया हुआ है तो इसमें सेलिंग प्रेशर कम दिख रहा है। रीज़न ये है कि ये कैंडलस्टिक जो बने हैं फ्रेंड्स वो छोटे-छोटे बने हैं, तो यहाँ से मोर प्रोबेबिलिटी है कि ये अप साइड का मूवमेंट कल के मार्केट में देगा और ये 155 टू 154 के बीच का सपोर्ट लेगा और ये अप साइड का मूवमेंट एक 158 तक का दे सकता है। 158 पे फ्रेंड्स रेजिस्टेंस फेस कर सकता है स्टॉक। कंसोलिडेशन के बाद अगर ब्रेक करता है तो 160 का लेवल हमें दो से तीन दिन में देखने को मिलेगा। लेकिन चूंकि ये डेली के टाइम फ्रेम पे फ्रेंड्स आप देखेंगे तो डेली के टाइम फ्रेम पे ये बहुत ही ज़्यादा बियरिश है, बट ये अपने सपोर्ट के पास है। हम लोग वन आवर के टाइम फ्रेम पे इसको देखें तो ये स्मॉल कैंडल्स में आया हुआ है डाउन, तो मोर प्रोबेबिलिटी है अपसाइड रिट्रेसमेंट का। और इसमें आप कभी भी लीजिए ट्रेड तो स्टॉप लॉस ज़रूर लगाइए, क्योंकि मार्केट में सक्सेस होने का ओनली वन फार्मूला है, वो है आपका स्टॉप लॉस। अब इसके रिगार्डिंग एक न्यूज़ है फ्रेंड्स कि ट्वेंटी सिक्स जुलाई को, ट्वेंटी सिक्स जुलाई को इसकी एनुअल बोर्ड मीटिंग होने वाली है, सॉरी इसकी मीटिंग है और ये मीटिंग इस प्रोविज़न पे है, इसके कुछ फाइनेंशियल और कंसोलिडेटेड जो रिजल्ट होते हैं फ्रेंड्स उसके रिगार्डिंग एक मीटिंग है। तो अगर आपके पास इसके शेयर है तो मे बी आपको ईमेल मिल गया होगा इसके रिगार्डिंग।
दैट्स द न्यूज़. अब हमें न्यूज़ को ज़्यादा ट्रेड नहीं करना होता है। रीज़न यह है कि न्यूज़ के दिन ज़्यादातर स्टॉक गिरते हैं और चूँकि रिजल्ट जब भी बढ़िया आता है तो उसके पहले स्टॉक के प्राइस में मूवमेंट आ गया होता है, लोग खरीद कर रख लिए हुए होते हैं जो भी इसके इनसाइडर ट्रेडर हैं। तो आज के वीडियो में फ्रेंड्स इतना ही। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब कर देना। Thank you for watching.